Hello everyone, I I T N trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूं कल ट्यूसडे के दिन मार्केट कैसा रहने वाला है और आज जो मार्केट के अंदर गिरावट आई है उसके पीछे का रीजन क्या है, कंप्लीट जानकारी मिलेगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, न्यूज भी है यहाँ पे और बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल्स भी हैं चार्ट के ऊपर। तो चलते हैं, एनालिसिस करते हैं कि क्या होने वाला है और क्यों हुआ है। तो उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी इंफॉर्मेशन हो आपके पास तुरंत पहुंच सके। एक और बात, अगर आपने शेयर मार्केट में काम नहीं करना आता है तो पूरा फ्री कोर्स है यहाँ पे जो प्रोवाइड करवाया गया है और प्लेलिस्ट बना दी गई है, उसका लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और चैनल पर आकर के प्लेलिस्ट में भी देख सकते हो फ्री stock market का कंप्लीट कोर्स और सीख सकते हो कि कैसे काम करना है। अब चलते हैं, मैं यहाँ पे आपको लास्ट में जो लेवल्स हैं हमने हमारे निफ्टी और बैंक निफ्टी की ये लेवल्स भी हैं, सपोर्ट और रेजिस्टेंस हैं, इनके अंदर काफी अच्छे लेवल्स हैं। ये स्लाइड में दिखा देता हूं अभी, बाद में शायद से मेरे दिमाग से निकल जाए तो एक बार मैं अभी ये दिखा दिया है। अब चलते हैं कि ये कैसे काम करेंगे। अब देखो, सबसे पहले जो आज मार्केट है निफ्टी ने किस प्रकार से काम किया है वो बताना चाहूंगा। हमने बात की थी कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाना चाहिए, तो यहाँ पे मार्केट थोड़ा इंट्राडे के अंदर ऊपर गया और फिर यहाँ पे मार्केट ऊपर जाने के बाद में इसने थोड़ा सा ही या पूरा गैप फिल नहीं किया और वापस नीचे आ गया। ये नीचे क्यों आ गया, इसके पीछे की एक वजह है। चार, चार्ट कब काम करता है आपको पता होना चाहिए। चार्ट है या टेक्निकल एनालिसिस है वो कब काम करता है, वो अगर मार्केट में कोई न्यूज नहीं होती है ना, नो न्यूज, ठीक है, तो काम करता है। लेकिन मार्केट में जब न्यूज आ जाती है तो फिर मार्केट न्यूज बेस्ड हो जाता है, तो वहां से चार्ट काम नहीं करता है, फिर वो न्यूज बेस्ड या सेंटिमेंटल तरीके से काम करने लगता है। तो यहां पे देखिए फिर बाजार में ऊपर जाने के बाद में क्या न्यूज आई, मैं आपको पहले न्यूज बता देता हूं कि अमेरिका के अंदर दो एक बैंक एस वी बी बैंक था वो दिवालिया हो गया था। उसके बाद में मॉर्निंग में ही न्यूज आ गई जब मार्केट ओपन हुआ कि एक और बैंक सिग्नेचर बैंक है वो और दिवालिया हो गया है, तो उस वजह से फिर से वापस मार्केट के अंदर गिरावट होने लग गई। तो ये न्यूज बेस्ड जो काम हुआ है आज, आप देखो इसके अंदर कैसे हो सकता है। न्यूज बेस्ड में कोई टेक्निकल काम नहीं करता है, लेकिन फिर भी हम जो एनालिसिस हैं वो करते हैं और उसमें फाइनल जब मार्केट ओपन होता है उसके बाद में जो टेक्निकल्स हैं वो काम करते हैं। अब हमने बात की थी कि अगर इस लेवल के नीचे आता है, ये जो रेड कैंडल बनी हुई है उसके नीचे आता है तो फिर यहाँ पे सत्रह हज़ार दो सौ पचास और सत्रह हज़ार दो सौ पचास को भी ब्रेक करेगा तो फिर हमारी ये जो लाइन बनी हुई है सत्रह हज़ार एक सौ पचहत्तर और सत्रह हज़ार एक सौ पचास तक ये आ सकता है। और देखिए आज ये मार्केट है जो सत्रह हज़ार, इसका जो लो की बात करें तो सत्रह हज़ार एक सौ तेरह का लो लगाया है इसने। अब यहाँ पे क्या कंडीशन बन सकती है, देखो यहाँ पे ये मार्केट हो सकता है कि और नीचे आए और ये जो हमारा नीचे का सपोर्ट बना हुआ है, क्योंकि यहाँ पे ट्रेंड लाइन का भी बन जाएगा और यहाँ पे ये जो जोन है सपोर्ट वाली यहाँ पे भी बन जाएगा, तो ये सत्रह हज़ार पच्चीस या सत्रह हज़ार तक भी आ सकता है और कल भी आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि न्यूज ही चल रही है ऐसे ही। अगर कोई रात में न्यूज आ गई तो वापस ये इस, इसी तरीके से गिर सकता है। लेकिन इंडियन मार्केट में वैसे कोई गिरावट नहीं है, ये बैंक निफ्टी की वजह से गिरा है। अब आपको बता देता हूं कि मैं इसके अंदर एक चीज और बताना चाहूंगा। जैसे मैं यहाँ पे ये आर एस आई लगा दी है मैंने, इस, इसको बोलते हैं रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडिकेटर। तो ये क्या देखो यहाँ पे जब यहाँ पे मार्केट आया था और फिर यहाँ पे मार्केट आया था तो जो भाव है उसने तो नया लो लगा दिया, ये एक लो है, फिर इसके नीचे आया और ये एक नया लो बनाया। तो यहाँ पे देखिए कि भाव ने यहाँ पे एक आर एस आई बनाई लगभग छत्तीस के करीबन, और जब इसने नया लो बनाया तो आर एस आई यहाँ पे है तीस के करीबन, तो छह पॉइंट नीचे आर एस आई भी आ गया। लेकिन अब यहाँ पे आर एस आई कितनी है, यहाँ पे आर एस आई है तीस के करीबन, और भाव ने क्या किया है कि नया लो बना दिया है। भाव कितना गिर गया है पिछले वाले लो से, भाव नीचे आ गया है, लेकिन आर एस आई आप देखिए आर एस आई अभी छत्तीस के करीबन है। तो आर एस आई के अंदर डाइवर्जेंस दिख रहे हैं, यहाँ पे आर एस आई ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो ये अंदरूनी सूचना होती है कि ये जो गिरावट है वो स्ट्रेंथ के साथ गिरावट नहीं है। तो हो सकता है कि यहाँ पे मार्केट है वो रिवर्स कर जाए कभी भी किसी भी टाइम पे, तो यहाँ पे नीचे की पोजीशन नहीं बनानी है आपको, ध्यान रखना कभी भी अब, क्योंकि स्ट्रेंथ नहीं है मार्केट के अंदर नीचे गिरने की, बिल्कुल ओवरसोल्ड हो गया है एक तरीके से। आर एस आई ने साफ साफ यहाँ पे इंडिकेशन दे दिया है कि ये मार्केट है वो खोखला नीचे गिरा है। हो सकता है हाँ न्यूज के वजह से ये गिर सकता है और भी गिर सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है न्यूज की वजह से, लेकिन जो टेक्निकल्स है उनके वजह से नहीं गिरेगा मार्केट। अब अब चलते हैं बैंक निफ्टी के ऊपर। बैंक निफ्टी की बात करूं तो देखो यहाँ पे बैंक निफ्टी ने भी जो एक एक पैटर्न बना रखा था और इस पैटर्न के पास में यहाँ पे नीचे क्लोज करके गया है। और हमने बात की थी कि अगर इसके नीचे भी आता है ये जो जो कि उनचालीस हज़ार छह सौ के करीबन है, इसके नीचे आता है तो यहाँ पे जो ये लेवल बना हुआ है उनचालीस हज़ार चार सौ और उनचालीस हज़ार तीन सौ पचास के करीबन तक ही आ सकता है, तो कल आ सकता है। लेकिन कल अगर ये इसके नीचे क्लोज करके चला गया, इसके नीचे क्लोज करके चला गया, जिसकी ज्यादा उम्मीद नहीं है, लेकिन हो सकता है क्योंकि न्यूज हो सकती है, न्यूज की वजह से अमेरिका सबसे बड़ा यहाँ पे ख, काम खराब करके सामने आ रहा है, क्योंकि वहां की जो क्राइसिस है वो सबसे बड़ी हो रही है, बैंकिंग क्राइसिस हो गया वहां पे, तो इस वजह से ये नीचे क्लोज करके चला गया ना, तो फिर ये फिर यहाँ पे जो अड़तीस हजार पांच सौ और अड़तीस हजार भी आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है आने वाले टाइम के अंदर। लेकिन अगर इसको ऊपर जाना है तो यहीं से एक बेस्ट सिचुएशन है ऊपर जाने की, क्योंकि इसको भी आर एस आई में दिखाना चाहूं तो आप देखिए कि यहाँ पे आर एस आई है वो इसकी आर एस आई लगभग तीस के करीबन और यहाँ पे आर एस आई इसकी लगभग पैंतीस के करीबन। बाकी मार्केट ने लो बना दिया है, ये इसका लो आप देखिए, ये जो कैंडल है इसका लो है उनचालीस हजार छह सौ, ठीक है, और इस कैंडल का लो देखिए आप उनचालीस हजार चार सौ चौवन, तो ये लगभग लगभग डेढ़ सौ पॉइंट पिछले स्विंग से नीचे आ गया है मार्केट। लेकिन आर एस आई ऊपर के साइड में मूव कर रही है। मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि आर एस आई ने कैसे यहाँ पे ये देखिए आर एस आई आर एस आई की डायरेक्शन क्या है, ऊपर के साइड में है, और मार्केट की डायरेक्शन क्या है, नीचे की साइड में, क्योंकि मार्केट है वो यहाँ पे इस डायरेक्शन में चल रहा है, तो मार्केट की डायरेक्शन नीचे है और आर एस आई के ऊपर है। तो R S I relative strength indicator होता है, इसके इसका अंदरूनी चीज बताता है कि किस प्रकार से गिराया गया है। तो मार्केट के अंदर नीचे गिरने की टेक्निकल के हिसाब से जरूरत नहीं है या स्ट्रेंथ नहीं है, लेकिन न्यूज या सेंटिमेंट्स इसको नीचे गिरा सकते हैं।
अगर न्यूज या सेंटीमेंट्स अगर नहीं गिराते हैं तो मार्केट पक्का यहां से रिवर्स करेगा ऊपर, आप ये लिख के ले लीजिएगा। तो इस बात को ध्यान रखना है आपको। और मैंने बताया कि आपको इसके अंदर नीचे की पोजीशन नहीं बनानी है, क्योंकि न्यूज है, न्यूज के हिसाब से काम नहीं करना है आपको। न्यूज तो कभी भी चेंज हो सकती है, एक मिनट बाद में कोई भी न्यूज आ सकती है, तो न्यूज बेस पे काम नहीं करना है आपको, टेक्निकल्स और स्टडी रिसर्च के हिसाब से काम करना है। तो यहां से अगर ऊपर जाए तो आपको बाइंग की पोजीशन बना सकते हो, लेकिन नीचे की साइड में अगर इसमें कुछ गिरावट होती है तो आपको सेलिंग की पोजीशन नहीं बनानी है। सेलिंग की पोजीशन, हाँ, अगर आप न्यूज बेस्ड काम करते हो कि मान लीजिए कि ये कल गिरता है और तुरंत स्कैल्पिंग टाइप से पांच मिनट दस मिनट के अंदर आप ट्रेड करते हो और इंट्राडे कर रहे हो, तो आप कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन लेके जाना नहीं है आपको। तो ये आपको मैंने बता दिया कि यहां से रिवर्स कर सकता है, लेकिन न्यूज आ गई तो ये नीचे भी आ सकता है। दोनों ही चार्ट के अंदर निफ्टी और बैंक निफ्टी में यही सिचुएशन है। तो ये आज की एनालिसिस है और अभी मैं थोड़ी देर में वीडियो बनाऊंगा कि क्यों गिरा है, क्या ये गिरावट जारी रहेगी, पूरी रिसर्च आपके सामने नेक्स्ट वीडियोस के अंदर आने वाली है, तो उनको भी जरूर से जरूर देखिएगा। और अगर आपके पास ट्रेडिंग अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो लिंक है जहां से आप Zerodha या एंजल ब्रोकिंग में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो और ट्रेडिंग कर सकते हो। हमारे को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.